क्या पिंपल्स की वजह से आपकी खुदसूरती छिंसी गई है? तो चलिए जानते हैं इसको ठीक करने के घरेलू उपाए. 1. नींबू नींबू को काट कर उसका रस एक छोटी कटोरी में निचोड लें. इसमें थोड़ा नमक वर शहद मिलाकर मिश्रन बना लें और प्रभावित जगह पर लगाएं. 15 मिनट के लिए सुखने दें और फिर त्वचा को गुंदूने पानी से साफ कर लें. 2. टमाटर एक छोटी कटोरी में दो चम्मच टमाटर का रस लें. अब इसमें एक चम्मच शहद वा आधा चम्मच बेकिंग सोडा डालकर एक पेस्ट बना लें और पिंपल्स पर लगाएं. 10 मिनट बाद थंडे दूद से चेहरे की मसाज करें और साफ पानी से चेहरा धोलें. 3. हल्दी एक चम्मच हल्दी पाउड़ा को दूद और गुलाब जल के साथ मिलाकर पेस्ट बना लें और सीधे पिंपल्स पर लगाएं. 4. शहद शहद को पिंपल्स पर लगा कर छोड़ दें. कुछ देर के बाद थंडे दूद से चेहरे की मसाज करते हुए से हटा लें. 5. बेकिंग सोडा अगर आपकी तवचा बहुत अधिक सम्वेधन शील है तो इसका इस्तिमाल ना करें. एक चम्मच बेकिंग सोडा में कुछ मात्रा गुलाब जल मिलाकर पेस्ट बना लें और पिंपल की जगह पर लगाएं. 15 मिनट बाद इसे साफ कर लें. और ऐसे मज़िदार मुस्खे जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें.